नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। Pilibhit junction commissioner railway safety के इंस्पेक्शन के लिए अब बिल्कुल तैयार हो रहा है और रेल विद्युतीकरण का जो कार्य है बरेली सिटी से PilibhitJunction के बीच जो रेलखंड है हमारा, ये तैयार हो गया है। इस पर कल लोको ट्रायल भी किया गया आरवीएनएल और केपीटीएल ने। इस रेलखंड पर वेब फोर से लोकोमोटिव के द्वारा एक ट्रायल भी किया कल और उसके बाद जो भी खामियाँ या जो भी छोटी-छोटी कमियाँ हैं या यहाँ पर PilibhitJunction पर जो फाइनल टचेस और दिए जाने हैं या जो भी कमियाँ इसमें नजर आई होंगी उनको दुरुस्त किया जाएगा और बहुत जल्द कमिश्नर रेलवे सेफ्टी के ऑफिस उनके निरीक्षण के लिए इस रेलखंड के जो रेल विद्युतीकरण का कार्य हुआ है उसके लिए रिक्वेस्ट लेटर जाएगा और वहाँ से तारीख आते ही, डेट मिलते ही बरेली सिटी से पीलीभीत का ये जो सेक्शन है एनईआर का इज्जत नगर डिवीजन में, यहाँ पर आप देख सकते हैं PilibhitJunction का ये दृश्य है, किस प्रकार से रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्य यहाँ पर कंप्लीट हो गए। सामने प्लेटफॉर्म नंबर एक की दिशा है और बहुत जल्द उम्मीद की जा रही है कि CRS Inspection इस रेलखंड का करा लिया जाएगा और यहाँ से आगे भी टनकपुर तक जो रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य है PilibhitJunction से टनकपुर के बीच, वो टनकपुर की दिशा से वायरिंग का काम होते हुए आ रहा है और इधर ये जो सामने फिर दिशा हो जाएगी टनकपुर की, उस दिशा में बहुत तेजी के साथ आपको वायरिंग का काम यहाँ पर नजर आएगा। ये देखिए करीब से हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं एक व्यू PilibhitJunction का रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के बाद किस प्रकार से यहाँ पर नजर आ रहा है। अभी प्लेटफॉर्म नंबर तीन और चार की तरफ जो थोड़ा बहुत कार्य रह गया है उसको भी फाइनल किया जा रहा है तेजी के साथ। लेबर लगी हुई है, वर्कर्स, टेक्निकल स्टाफ सब लगा हुआ है। आप सामने देख सकते हैं सब वायरिंग का काम यहाँ पर मेन जंक्शन पर लगभग पूरा कर लिया गया है, कंप्लीट है और बहुत जल्द उम्मीद अब की जा रही है, लोको ट्रायल के बाद उम्मीद बंध गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं वायरिंग आपको बहुत क्लियर नजर आ रही होगी, हालाँकि थोड़े से बादल लगे हुए हैं और मौसम जो है थोड़ा सा आजकल बूंदाबांदी और बादल हो रहे हैं। तो देख सकते हैं आप PilibhitJunction का दृश्य किस प्रकार से रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य यहाँ पर कंप्लीट कर लिया गया है ऑलमोस्ट।
और जितने भी अब लोग हैं यहाँ पर, लोकल पैसेंजर्स हों, दैनिक यात्री हमारे और ज़िलेवासी, उनको बस अब इस चीज़ का इंतज़ार है कि जल्द से जल्द कमिश्नर रेलवे सेफ्टी आएँ और उनका निरीक्षण हो जाए, ताकि फिर इस रेलखंड पर और रेलगाड़ियाँ बढ़ाई जा सकें, क्योंकि सुनने में यही आ रहा है कि जो टनकपुर से माँ पूर्णागिरी के नाम पर जनशताब्दी भी चलाई जाएगी तो शायद रेल विद्युतीकरण का जब कार्य टनकपुर तक पूरा हो जाए, उसके बाद वैप लोकोमोटिव के साथ ही उसका संचालन हो। अब देखना होगा आने वाले समय में, हालाँकि उसके रूट को लेकर के भी, जैसा आप जानते हैं, पीछे समाचार में भी था, जो बरेली के सांसद हैं हमारे संतोष गंगवार जी और केंद्र में वो मंत्री भी हैं तो वो इस रे, रेलगाड़ी को चाह रहे हैं वाया रामपुर चलाने के लिए और डीआरएम साहब से उन्होंने बात भी की है इस बाबत। तो देखना होगा कि उसका रूट क्या रखा जाएगा। वो आने वाले समय में जब नोटिफिकेशन आएगा, उसका शेड्यूल आएगा, टाइम टेबल, तो पता चल जाएगा कि पूर्णागिरी जनशताब्दी जो है टनकपुर से उसका क्या समय रहेगा और वो किस रूट से चलेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कोशिश की जा रही है कि टनकपुर तक पूरा ही सेक्शन कंप्लीट हो जाए जल्द से जल्द और CRS Inspection हो जाए टनकपुर तक। एनईआर यही चाहेगा कि जल्द से जल्द ये रेलखंड पूरा इलेक्ट्रीफाइड हो जाए और जैसा पीलीभीत तक सब कार्य आप निपट चुके हैं। आप देख सकते हैं सामने ओएचई वैन खड़ी हुई है जो चल रही है, अब टनकपुर की दिशा में जा रही है ये यार्ड की तरफ, और बराबर ओएचई से इंस्पेक्शन भी हो रहा है। और आगे के जो कार्य हैं टनकपुर की दिशा में PilibhitJunction से, वो भी बहुत तेजी के साथ रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के, उसमें भी वायरिंग का काम अब बहुत गति से हो रहा है और जल्द ही उम्मीद है कि टनकपुर से जो रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य आ रहा है वो PilibhitJunction पे आउटर पर लिंक हो जाएगा। और जो टीएसएस बन रहा है traction sub station Pilibhit junction के आउटर पर माल गोदाम के पास पावर सब स्टेशन, उसका कार्य भी आजकल बहुत तेजी के साथ हो रहा है, क्योंकि बजट में भी जैसा आपने पढ़ा होगा रेल विद्युतीकरण पर पूरा जोर है भारतीय रेलवे का, ताकि बचत हो सके पैसे की। या आप देख सकते हैं, यह हम दूसरे एंड पर आपको दिखा रहे हैं, जहां सामने ये मैलानी की और शाहजहांपुर की लाइन है। ये जो लाइन एंड होती है यहाँ तक वायरिंग देखिए पूरी हो गई है, कंप्लीट कर ली गई है। जहां तक भी ट्रैक डाला जा चुका है आउटर पर, आप देख सकते हैं ऊपर वायर यहाँ पर लगी हुई है। दाहिने हाथ पे शाहजहांपुर की ट्रैक है बीसलपुर वाली, जिस पर आपको ब्रैकेट्स और वायरिंग दिख रही होगी। मास्ट राइट साइड जो सबसे लास्ट में ट्रैक है, ये जिस पर हम खड़े होकर के वीडियो जिधर से शूट कर रहे हैं, ये मिलानी वाली ट्रैक थी। आप देख सकते हैं किस प्रकार से टर्नआउट और जो वायरिंग का काम है यहाँ पर आउटर पर किस प्रकार से यहाँ पर फिनिशिंग करी गई है। सामने केबिन है जिसके दाहिने हाथ पे फिर टनकपुर का ट्रैक चला जाएगा।
और आउटर तक ये वायरिंग देखिए किस प्रकार से कर ली गई है, आपको पूरा व्यू हम दिखा रहे हैं। रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य पीलीभीत जंक्शन पर ऑलमोस्ट पूरा हो गया है और अब जितने भी एसएसपी और बाकी के लिंकिंग और जो भी चीज़ चेक्स होनी है वो सारी एक बार CRS Inspection से पहले बहुत बारीकी से, अभी टावर वैगन से भी लोको ट्रायल के बाद भी बिल्कुल देखा जाएगा सेक्शन को। कहीं अगर कोई खामी नज़र आती है किसी भी चीज़ को लेकर के किसी भी पॉइंट पे तो उसको दुरुस्त किया जाएगा, कोशिश की जाएगी। कल लगभग 90 से पचानवे किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार में लोको ट्रायल हुआ था और उसके बाद अब कमिश्नर रेलवे सेफ्टी के लिए सब इंतज़ार कर रहे हैं कि उनका निरीक्षण कब होगा, कब वो डेट देते हैं। ये यार्ड आ गया, देखिए यार्ड में भी आपको हम दिखा देते हैं, यहाँ तक सब वायरिंग पूरी कंप्लीट हो गई है। डीजल लोकोमोटिव खड़े हुए हैं यहाँ, कुछ डीजल लोकोमोटिव भेज दिए गए हैं जो दूसरी जोन्स में भेज दिए गए हैं। फिर इज्जत नगर में उनकी ठीक ठाक करके रिपेयर मरम्मत करके उनको दूसरी रेलवे की जो जोन्स हैं उसमें भेज दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर अब आने वाले समय में इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव से ही रेलगाड़ियों का संचालन होगा पीलीभीत टनकपुर रेलखंड पर। तो डीजल लोकोस की जो डिमांड है यहाँ पर, जो ज़रूरत है वो घट जाएगी। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर लाइन एंड हो जाएगी, स्टॉपर्स लगे हैं आगे और यार्ड में भी काम कंप्लीट हो गया पूरा, आप देख सकते हैं। फिर इधर सामने PilibhitJunction की दिशा है और आप देख सकते हैं किस प्रकार से सारा वर्क यहाँ पर ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिया गया है। तो ये बहुत अच्छी खबर है, लोको ट्रायल हो गया और अब उम्मीद यही है कि जल्द से जल्द सभी को कि कमिश्नर रेलवे सेफ्टी से निरीक्षण हो जाए इस रेलखंड का और जो यात्री गाड़ियां हैं, लोकल TRAINS, मेमू TRAINS, वो कुछ मिल जाएं जो PilibhitJunction से कासगंज की दिशा में चल सकें, क्योंकि कासगंज के रूट के लिए भी बहुत लंबे समय से डिमांड हो रही है और लोकल TRAINS अब मुंबई में चल गई हैं, बंगाल में चल गई हैं, अन्य जगह चल गई हैं। तो यहाँ पर भी अब लोकल्स की डिमांड है कि भाई यात्री गाड़ियाँ भी शुरू होनी चाहिए, सिर्फ एक्सप्रेस TRAINS अभी आ रही हैं जिसमें आरक्षण करके यात्रा आप कर सकते हैं, तो और बीच के वो छोटे स्टेशन पर रुकती भी नहीं है। तो जो दैनिक यात्री हैं, एक बड़ा तबका जो है यात्रियों का, उसको तो अभी भी परेशानी है, वैसे ही एकदम जैसे लॉकडाउन के समय था, तो उसके लिए तो कुछ नहीं बदला। ये सामने से आप देख सकते हैं वो एच वैन आ रही है और यहाँ पर ये मालगोदाम साइड अब हम आ गए।
और साथ ही साथ इधर तक प्लेटफॉर्म खिंच के आएगा, जहाँ तक कि आपको सीमेंटेड स्लीपर्स दिख रहे हैं। जो हमारी मास्ट की लाइट है वो देखिए यहाँ पे भी लगी हुई है at the top of the pole.
यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊंचा ये मास्ट लग गया है, मरकरी लाइट्स यहाँ पर लगा दी गई हैं और ये कॉपर वायर लेकर के देखिए टनकपुर की दिशा में जा रही है,
इस तरीके से जो दैनिक कार्य हैं वो PilibhitJunction पर चलते रहते हैं और वायरिंग का रोल ये जो वायर होता है वो शायद जा रहा है।
क्योंकि जैसा आप जानते हैं वायरिंग का काम अब टनकपुर से PilibhitJunction के बीच तेजी से हो रहा है। ये इधर से आ रही है PilibhitJunction मालगोदाम साइड पे हम खड़े हैं और टनकपुर की दिशा में देखिए कॉपर वायर अब जा रहे हैं यहाँ से।
ताकि उधर से फिर जो तार आ रहा है उसको Pilibhit Junction में जल्द से जल्द लिंक किया जा सके, इसकी कोशिश की जा रही ताकि पूरे रेलखंड पर वैप लोकोमोटिव के साथ रेलगाड़ियों का संचालन शुरू हो सके और त्रिवेणी एक्सप्रेस को भी उसके बाद वैप लोकोमोटिव मिल जाएगा।
देखिए कॉपर वायर जो है, ये जा रहा है टीपीयू की डायरेक्शन में।
तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा।